हे गाइस, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, आज के वीडियो में आज हम जानने वाले हैं कि लड़का होने के और लड़की होने के कौन-कौन से लक्षण होते हैं। आज का वीडियो इसी टॉपिक पे होने वाला है, इसलिए अगर आप गर्भवती हैं तो इस वीडियो को एक बार आप ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस टॉपिक को लेकर कर काफ़ी जो गर्भवती महिलाएँ हैं उन्हें बहुत सारे डाउट हैं कि क्या ये लक्षण हंड्रेड परसेंट तक वर्क करते हैं या फिर नहीं। तो वो कौन से लक्षण होते हैं जो लड़का लड़की के बहुत ज़्यादा सही माने जाते हैं, चलिए जान लेते हैं। उससे पहले वीडियो को ज़रूर लाइक करें, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। पास में नोटिफिकेशन के लिए घंटी को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे कि गाइस हमारी हर आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलती रहे। एक बात का आप ध्यान रखें दोस्तों, वीडियो बनाने का मतलब सिर्फ आपको सही जानकारी देना है, जेंडर सिलेक्शन करना हमारा उद्देश्य बिल्कुल भी नहीं है। तो इस वीडियो को आप गलत तरीके से बिल्कुल भी ना देखें। आइए जान लेते हैं पहले लक्षण के बारे में। गाइस, जो पहला लक्षण है वो है आपकी नाभि रेखा को लेकर। काफ़ी गर्भवती महिलाओं की जो नाभि रेखा होती है या तो बहुत ज़्यादा डार्क दिखती है, काफ़ी महिलाओं की सीधी भी दिखती है और काफ़ी महिलाओं की बिल्कुल लाइट कलर की दिखती है, तो काफ़ी महिलाओं की बिल्कुल भी नहीं दिखती है और काफ़ी गर्भवती महिलाओं की नाभि लाइन तिरछी दिखती है। तो ऐसे में उनके मन में ये डाउट होता है कि ये किस बात का संकेत होता है, क्या ये लड़का होने का संकेत होता है या फिर लड़की होने की निशानी होती है। चलिए जान लेते हैं कि आखिर ये जो नाभि लाइन होती है ये काली क्यों नज़र आती है, तिरछी होना सीधी होना क्या संकेत देती है। दरअसल दोस्तों होता क्या है, जब आपकी pregnancy कंफर्म होती है तो आपकी बॉडी में एक मेलेनिन नाम का हार्मोन्स रिलीज़ होता है और मेलेनिन जितना ज़्यादा बढ़ता है, जितना ज़्यादा हार्मोन्स जो मेलेनिन नाम का होता है वो बढ़ता है, उतनी ही मात्रा में आपकी जो त्वचा होती है, आपकी जो नाभि लाइन होती है वो बढ़ती जाती है, काली होती जाती है और यही इसका रीज़न होता है। तो काफ़ी महिलाओं में ये लाइट कलर की दिखती है। तो ये चीज़ आपके हार्मोन्स, जो मेलेनिन नाम का हार्मोन्स होता है उसके ऊपर डिपेंड करती है। अगर मेलेनिन की मात्रा आपकी बॉडी में कम है तो जाहिर सी बात है आपकी नाभि जो लाइन है वो हल्की लाइट कलर की दिखेगी या बिल्कुल भी नहीं दिख सकती है। अगर आपकी डार्क है तो हो सकता है आपकी बॉडी में जो मेलेनिन नाम का हार्मोन्स है वो बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, उसी वजह से ये चीज़ आप में नज़र आती है। ठीक है, तो दोस्तों काफ़ी लोगों ने माना है कि ऐसा लड़का होने पे ज़्यादा होता है। अगर काली लाइन है आपकी और एकदम सीधी जा रही है तो ये निशानी लड़का होने का संकेत देती है। वहीं अगर आपकी नाभि लाइन तिरछी है तो ये लड़की होने का संकेत है। लेकिन गाइज़ ये पूरी तरह से गलत है। रीज़न मैंने आपको बता दिया, ये चीज़ सिर्फ और सिर्फ आपके हार्मोन्स के ऊपर डिपेंड करती है। मैंने काफ़ी सारे ऐसे केसेस देखी है जिनकी नाभि लाइन बिल्कुल सीधी और डार्क थी, फिर भी उन्हें बेबी गर्ल हुई है, और जिनकी लाइट थी नाभि लाइन और तिरछी थी या फिर सीधी भी थी और फिर भी उन्हें Baby Boy हुआ है। तो मतलब उल्टे भी केसेस मैंने ऐसे देखे हैं, अपोजिट बिल्कुल केसेस देखे हैं। तो इस लक्षण से आप हंड्रेड परसेंट बिल्कुल भी श्योर नहीं हो सकती कि आने वाला बच्चा लड़का ही होगा या फिर लड़की होगी। मैंने आपको क्लियर कर दिया है इस वीडियो में कि ऐसा क्यों होता है। अगर आप हमारी बातों से सहमत हैं, इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, साथ ही कमेंट माता रानी के नाम से अवश्य करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, पास में घंटी को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।